अरे क्या बात बोलते हैं हमारा 38% भोत शेर था अगली बार चार परसेन का ही रास्ता है आप देखते देखते सरकार बन जाएगा कैसे चार परसेन भोत तो मोडी जी ने ये पास साल जतना काम किया चार परसेन भोत तो अटोमेटिक आई गिया है जो एक तो माहोल बना के रखा हुआ है ना आप खाली भोटिंग परसेंटेज देखिए लोग सभा में हमें लास टाइम 38 परसेंट भोट मिला था विदान सभा में 32 परसेंट भोट मिला है तो यह पास साल में तो मोडी जी इससे तो अच्सा कम करी दिया है कि ये तो सुना ऐँ तेको ये आप मानते है तो अगर आप वह है तो हमें क्यों 38 पर सेंट भोट मिलते हैं बी जेपी को 38 पर सेंट क्यों मिलते हैं मतलब इहां में जो ब्रैन है उसका निगेतिवous भाड भी तो है ना नहीं तो हमें 38% भोट क्यों मिलते हैं 38% भोट का मतलब जानते कर लो कम से कम एक क्रोरों लोग अगर एक क्रोरों लोग एक बैक्ती को एक अनुस्तान को एक पार्टी को ब्रेंड नहीं मानते है डेट टू इन 2019 2024 में और 356 लाग एड होने में कितना समय लगते हैं मेरा तो मने में तो जानता हूं यहां ओट टेकिंग सरीमेनी होगा आना होगा मुस्कुद इसलिए इसलिए आप क्या स्ट्रेजी करेगे ने में तो यहां आके ही मेरा कोई प्लैन नहीं है प्लैन टू जगर जगरनाट को सेवा करना है बीजेपी को उरिष्णा का सेवा करना है और जगरनाट जी हमें मुका देगा अकेले बनाएंगे अकेला कैसा सरकार बन सकता है सब तो मिल के ही बनना पड़ेगा तेकला कोई अलग पार्टी में एकला होता है बीजेपी में कुछ कम एकले ने होत रहे हम तुब अलग पार्टी नहीं है कि एक ही बेक्ति कि आप देखते रहेगा हमारे यहां में तो सब को देखना पड़ेगा सरकार कहां एकला बनता है वही वही सबसे जाड़ा प्रॉब्लम है जो एकला वाला बाद हो जाता है सरकार तो सामूहिक नेटीतर से बनता है ना और बन जाएगा सरकार बहुत बरिया से और मैं तो अभी यहां बोलके जाता हूं कि मुझको और आना है और टेकिंग सरीमनी में न्याई क्यों इन्याई तो जो बेक्ति राम का साथ इन्याई करता है वो भारत का साथ कैसे न्याई करेगा जो यह राहूल जी राम लाला को थूकरा रहा है वो क्या भारत को अपना दिखायेगा तो यह जात्रा का नाम भारत तोरो अन्याई यात्रा पाकिस्तान को वो लोगों नहीं भारत से अलग कर दिया भारत तो तोर दियाठा 1947 में यही कङ्वेश सी लोगों ने और अभी अन्याई भी कर रहे है तो यह जात्रा का नाम है भारत तोरो अन्याई यात्रा यह जो इंडिया अलाइन्स तो नहीं हो सकते हैं यह इंडी सिंदी बिंडी कुछ भी अलाइन्स है और इहां में आपको सौप अपेरा डेइली देखने मिलेगा आप उनका अगर हिस्ट्री देखे तो ऐसा ही है सुबह ममता बोलेगा मीटिंग में आऊंगा साम बोले ने मेरा फ्लाइट मीज हो गया मैं नहीं आ रहा हूं काल निटिसकुमार बोलेगा मुझको कंवेनर बनाओ परसी दिन बोलेगा मुझको कंवेनर बनने का मन नहीं है तो कोई दिन आप देखेगा पावर जी आ रहा है मीटिंग में प्लेनी डाइवार्ड हो जाएगा नहीं आ पाया तो ऐसा entertainment news आपको इंडिया लाइन्स से मिलते ही रहेगा अभी आप कैटना इसको importance देता है आपका उपर ही है नितिश कुमार जी क्या बोला है उसका उपर में टिपनी नहीं करना साता हूँ यह कोई सीरियस पॉलिटिकल अलाइन्स नहीं है इंडिया गडबंधन इंडी गडबंधन यह एक entertainment news देने का एक स्रोध है और बाकी कुछ नहीं है मैं तो कोई आप चांटे में एक दूसरा कारीकरम के लिए आया था मेरा यह कोई पॉलिटिकल तोर नहीं है लेकिन हमारे लिए हमारा कारियलाई मंदीर होता है तो मैं मंदीर डर्शन करने आये थे आप देखिए कॉंग्रेस ने जीवन भर पाप किया राम लाला का मंदीर ना हो सुप्रीम कोर्ट से लेकर सब मन्स में ओ लोगों ने सरयन किया कल्यान सिंग जी का सरकार भी उन्होंने तोरा राम मंदीर को लेते हुए तो उनको तो पहले इंवाइटेशन देना ही नहीं साहिए था लेकिन विश्व हिंदु परिशत ने बरपन दिखाया उनको बुलाया बुलाने का बात अरे कम से कम जाओ तो कम से कम तुम्हारा पाप थुरा कम हो जाएगा तो उनको बुढ़ी देने से भी अपना पाप खंदन करना नहीं साथे किसले उनके लिए बाबर जादा प्यारा है तो यह एक कॉंग्रेस जो है वो बाबर का पास जाने के लिए उनको अच्छा लगता है राम का पास आने के लिए उनको अच्छा नहीं लगता है तो इसलिए मैं तो यही मानता हूँ कि पापी थे पापी ही रहेगा आप कैसे मदद कर से उनका सफाई का क्या भेलू है मैं अगर मं पर तम में सला जाता हूं आपको फटेटो मेडिया देख रा था राहूल गांधी भी बावर तॉम में गिया था इन दिराजी भी बावर पास तो अलु का आदद ही बन गिया बावर का पास जाने का विराम का पास कैसे आ पाएगा टो इस लिए उनका कोई explanation बगरा नहीं है, उनका जो क्रियाकान होता है, हमने देखा उनका क्रियाकान, उही उनका explanation है.